Hello friends, welcome back to my channel. उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपने रूटीन वर्क के बारे में बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आजकल बच्चे आए हुए हैं, जैसे कि आपको पता है रक्षाबंधन से लेकर 15 अगस्त तक की छुट्टी है और बच्चे घर पर हैं। आप देख रहे हैं अभी नाश्ता निपटा नहीं है, वैसे सबका हो गया है, बस अभी बेटा रह गया है, उसने नहीं खाया है, उसका भी नाश्ता बन चुका है। रात को ही फ्रेंड्स वो बता दिया था उसने कि मुझे सुबह आलू के पराठे खाने हैं, तो बस बन गए हैं। सब लोगों का नाश्ता हो चुका है। फ्रेंड्स, सुबह फ्रेंड्स छुट्टी वाले दिन थोड़ा धीरे-धीरे लगे रहते हैं, क्योंकि पता है आज छुट्टी है तो आराम से उठेंगे, आराम से काम करेंगे। और नाश्ते से पहले मैंने रूटीन वर्क के जो कपड़े वगैरह धुलने थे वो धोकर डालकर आई थी। और फ्रेंड्स, तो ये कपड़े भी सूख चुके हैं, ये उतार लेती हूँ कपड़े। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको अपना बाहर का जो आंगन है वो दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे घर की एंट्रेंस, मेन डोर, और ये सीढ़ियों में थोड़े बहुत गमले टंगे हुए हैं। गमलों का मुझे बहुत शौक़ है फ्रेंड्स, पौधों का। एक कुर्सी टेबल रखी हुई है जहाँ बैठकर हम शाम को या सुबह चाय पीते हैं। ये दीवार पर भी छोटे-छोटे गमले मैंने रखे हुए हैं और गेट पे भी एक-एक गमला शायद से हाँ जी रखा हुआ है। गेट के अंदर का है ये सब दृश्य। ये थोड़े गमले साइड में भी रखे हुए हैं स्टैंड पे, थोड़े स्टैंड पर हैं और थोड़े दीवार पर रखे हुए हैं। स्कूटर खड़ी है। तो फ्रेंड्स, बताना कि मेरे गमले कैसे हैं। ये कॉर्नर में तुलसी माता जी हैं और इधर मनी प्लांट भी लगा हुआ है। फ्रेंड्स, गमलों पौधों का मेरे हस्बैंड को भी बहुत शौक़ है।
ये बाहर थोड़े बहुत गमले रखे हुए हैं मैंने, ये बाहर का दृश्य है। और ये फ्रेंड्स मेरा घर है, देखकर बताना कैसा है, कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड्स कैसा है मेरा घर। और फ्रेंड्स मेरे घर के अंदर सोफ़ा बन, बनाने का काम चल रहा है, जिसमें ये तीन लोग लगे हुए हैं दो तीन दिन से। ये लोग अपनी मशीनें साथ लेकर आए हैं घर पे न्यू सोफ़ा बनाने के लिए। इन लोगों ने सामान मंगवाया था जिससे सोफ़ा ये घर पर ही बना रहे हैं। सोफ़ा बहुत अच्छा बन रहा है फ्रेंड्स, जब कंप्लीट बन जाएगा तो मैं आपको उसकी वीडियो ज़रूर डालूँगी। थोड़ा बहुत रहता है अभी। तो फ्रेंड्स वीडियो को समाप्त करते हुए आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर देना। Thank you friends.